वेरी गुड इवनिंग बेटा। हाँ जी, देखेगा आज अपना टॉपिक स्टार्ट होने जा रहा है noun का, और होपफुली आप लोगों को जो है कल तक की बातें समझ में आई हो, क्योंकि हम लोगों ने अब तक इंट्रोडक्शन देखा था कि पार्ट्स ऑफ स्पीच का रोल क्या है, अ, किस तरीके से आप सेंटेंसेस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, इन सब बातों पे बात की। तो Pooja Khandelwal, Sarita Swami, very good evening, very good evening to all of you. जल्दी से जो है आप लोग नोटिफिकेशन पहुंच गए होंगे सभी के पास में, तो अब आप लोगों को लाइव जुड़ जाना चाहिए, क्योंकि अब बार-बार कहने की आवश्यकता होनी नहीं चाहिए, क्योंकि आपको पता है यहाँ पर कि यहाँ से जो है, अ, मतलब क्लास आप लोगों की आज से एक प्रॉपर वे में जो है सिलेबस स्टार्ट होने जा रहा है। बेटा फर्स्ट जो टॉपिक रहेगा अपना जो है noun का रहेगा, जिस पे हम लोग आज बात करने जा रहे हैं। होपफुली बातें आप लोगों को समझ में आए। तो नीलम चलते हैं, हम लोग बात करते हैं अपने टॉपिक की, और टॉपिक है आपका noun. क्या है भाई? noun. चलिए सबसे पहले इस टॉपिक की डिटेल्ड स्टडी की बात करते हैं। बहुत कुछ हम लोगों को इसमें देखना है। आप लोगों को सिर्फ इतना फिलहाल आता है जो आप लोगों को यस या नो में रिप्लाई करना है कि सर आपने हमें बताया था कि noun सेंटेंस के अंदर या तो बनता है सब्जेक्ट या फिर बनता है ऑब्जेक्ट, या फिर एक कॉम्प्लीमेंट का काम भी noun कर जाता है। बोलो यहां तक की बात आप लोगों ने मुझे क्लियर की है क्या कि हाँ आपको यहां तक की बातें समझ में आती है? सरिता, भारती, नीलम, जितने भी लोग आप लोग देख पा रहे हैं सभी से कह रहा हूं मैं कि आप लोगों को दिख दे, मेरी बात जो समझ में आ रही होगी कि आप लोगों को noun के बारे में मैंने ये कहा कि भाई आप लोग noun जो है सेंटेंस के अंदर सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट या फिर कॉम्प्लीमेंट का काम करता है। तो उसी बात को सबसे पहले बात करते हैं बेटा। आप लोग कहेंगे कि noun is a naming word. क्या होता है भाई? नेमिंग वर्ड होता है। एक एक चीज को देखते जाना, बहुत कुछ चीजें आप लोगों को पढ़नी है। Naming can be of a person. क्या क्या नेमिंग किसकी हो सकती है? किसी पर्सन की, किसी प्लेस की, किसी थिंग की, या कोई एनिमल, या फिर आइडिया। एनिमल और idea. Noun is the name of place, person, thing, animal और आइडिया। noun किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या विचार के नाम को कहा जाता है। 320, 320 ममता मीना। और क्या ये आप लोगों के कुछ समझ नहीं बैठा, ये क्या आज नाम बदल बदल करके कैसे दे रहा है? 275 नीलम। चलिए अच्छा, जिस नंबर पे आप लोगों का रजिस्ट्रेशन हुआ होगा आज वो दे रहा है। ये क्या ज़्यादा ही, ज़्यादा ही समझदार हो रहा है आज तो ये एप्लीकेशन वाला। चलिए खैर, आप लोगों को यहाँ पे समझ में आया कि जो है noun किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, जानवर और विचार को हम लोग कहते हैं। मोटी मोटी बात करूं, देखो इधर ये सारे के सारे तो ऐसे हैं जिनके आप यूं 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 करके देख सकते हो, टच कर सकते हो कि नहीं इनको? अरे वस्तु को इनको टच कर सकते हो, प्लेस तो चलो ठीक है, एक विजिट करने के हिसाब से स्थान हो गया, लेकिन इनके सबके यूं यूं करके देख सकते हो, आप टच कर सकते हो। लेकिन आइडिया ये एब्स्ट्रैक्ट noun है। तो मैं अगर आप लोगों को बेटा इनको दो कैटेगरी में डिवाइड करूं, ये noun या तो है आपके या तो ये हैं आपके concrete noun, C O N C R E T E, या तो ये कॉन्क्रीट हैं या फिर ये आप लोगों के एब्स्ट्रैक्ट हैं। अरे भाई, या तो इनको आप छू करके देख सकते हो, कॉन्क्रीट और एब्स्ट्रैक्ट दो तरह के noun हैं। समझ में आई क्या बात? सर जी जीके तो जादूगर ने, हाँ नीलम जीके तो अब आप लोगों के लिए ये मान के चलो कि संघर्ष हो गया जीके तो अब बहुत बहुत जो है, अब कौन सा जिला कहाँ कितना क्या, इतनी उठापटक अब आप लोगों के जीवन में जीके के नाम पे होने वाली है, आपको खुद को भी अंदाजा नहीं है। खैर अब ये चलिए जादूगर भैया, देखो राजस्थान की जनता के हिसाब से देखोगे तो बहुत सही काम हुआ है, लेकिन राजस्थान के स्टूडेंट्स के हिसाब से देखोगे तो बहुत उल्ट पुल्टा मामला हो गया। अब तो राजधानियां तक बदल गई है, अब तो हमें ये देखना पड़ेगा कि जयपुर भी पूर्व या पश्चिम, राजस्थान की राजधानी जयपुर पूर्व है, जयपुर उत्तर है, जयपुर दक्षिण है, इस तरीके से करके देखने दे, उल्टे सीधे करने पड़ेंगे, छोटी छोटी बातें बदल गई है। तो चलिए भारती, सरिता, रुपिंदर सिंह, जितने भी लोग आप लोग देख रहे हैं सभी को मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर हम लोग noun स्टार्ट कर चुके हैं बेटा, और noun में हम लोगों ने बात की, देखिएगा कॉमन noun, सबसे पहला अपना पॉइंट क्या है, कॉमन noun. आप लोगों के पास पीडीएफ प्रॉपर पहुंच रही है ना? अरे पीडीएफ प्रॉपर पहुंच रही है ना? प्रॉपर noun दूसरा होगा, तीसरा है कलेक्टिव noun, चौथा है आपका मटेरियल noun. देखो मैं ज्यादा पढ़ा रहा हूं आप लोगों को, पहले ही बता दूं noun में, लेकिन ज्यादा पढ़ाने से दिक्कत नहीं है, दिक्कत है आपकी नहीं आपको कुछ आए तो, इसलिए आप लोग ज्यादा को लेकर के गंगापुर सिटी बना तो सही किया सर जी, हाँ ये बात है सबके लिए। जीके में नीलम का ही प्रश्न देखो, नीलम कहती हैं कि राजस्थान का जीके तो जादूगर ने बिगाड़ दिया, लेकिन गंगापुर सिटी जिला बन गया, बहुत अच्छा किया क्योंकि ये गंगापुर सिटी से होंगे। तो अब आप यहां समझ लो, आपको अपने अपने भलाई दिख रही है ना, वैसे ही है सभी की भलाई इसमें कि आपको ज्यादा भटकना नहीं पड़ेगा। <coughs> सॉरी, जिला स्तर पे आप लोगों को आपका जिला जहां पे होगा, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर जहां पे होंगे वहां पे आप लोगों को भागा दौड़ कम करनी पड़ेगी ना, ऑफिशियल काम इजी हो जाएंगे। नहीं तो एक आदमी डेढ़ सौ किलोमीटर दूर ऑफिस से चल के आए, पता चले आज तो पटवारी जी नहीं आए, तो दिक्कतें फंस जाती है ऐसी कंडीशन में। जिला प्रमुख बदलेंगे, बहुत कुछ होने वाला है। चलिए कॉमन noun की बात करें, कॉमन noun का मतलब होता है जातिवाचक संज्ञा, जिसको आप लोग कहते हैं, क्या कहते हैं, जातिवाचक संज्ञा, हिंदी में कहते हैं जातिवाचक संज्ञा। तो बेटा जातिवाचक संज्ञा क्या होती है? The noun or thing that represents to a common thing or person or animal, जो भी है कॉमन जो है आप लोग इसको लेकर के चलते हैं। जैसे आपने कहा बॉय या फिर गर्ल, ये तो हो गया व्यक्ति। जैसे विलेज और village, V I double L A G E, village, village.
या फिर सिटी, ये पर्सन, ये प्लेस। थिंग की बात करूं तो छोटी सी वस्तु पिन और बड़ी सी वस्तु ट्रेन। पिन, ट्रेन, ये आप लोगों की वस्तु हो गई। Person, place, thing, animal. Animal में हो गया आपका डॉग या फिर कैट, ये आपके एनिमल हो गए। इस तरीके से आप लोगों का पहला ग्रुप कंप्लीट हुआ कॉमन noun का। कॉमन noun का मतलब हो गया ऐसा शब्द जिसको सुन करके आपके दिमाग में जो एक इमेज बनेगी वो बिल्कुल सभी के कॉमन बनेगी। जैसे मैंने बोला बॉय, तो जैसे ही मैंने बॉय बोला तो सभी के दिमाग में बॉय की इमेज आ गई। जैसे मैंने बोला टीचर, तो टीचर की इमेज आप लोगों के दिमाग में आ गई। स्टूडेंट बोला तो आपके दिमाग में स्टूडेंट की इमेज आ गई। तो इसलिए कहा है कि कॉमन noun का मतलब एक ऐसा noun जिसको सुनकर के आपके दिमाग में एक कॉमन इमेज क्रिएट होती है। बोलो यहां तक की बात समझ में आई? अब चलते हैं आगे। तो कॉमन noun के बाद में नेक्स्ट हो जाएगा आपका प्रॉपर noun. प्रॉपर noun जो है उसको हम लोग जातिवाचक, इसको बोलते हैं व्यक्तिवाचक। क्या बोलते हैं भाई? व्यक्तिवाचक सर्वनाम। क्या बोलते हैं? व्यक्ति, व्यक्तिवाचक संज्ञा, सर्वनाम नहीं संज्ञा। तो जिसका प्रॉपर नाम दे दिया जाए वो कहलाएगा, ठीक है ना। जैसे आपने कहा यहां पर बॉय है, इसको नाम दे दिया आपने, कह दिया दीपक। बॉय का नाम क्या हो गया? दीपक हो गया। गर्ल का नाम हो गया आपके पर्टिकुलर दीपिका। आप सुनो, अंतर समझो। दीपक बोला तो एक लड़की है, लड़का है जिस, जिसका फेस सामने आ गया, और बॉय बोला तो फेस सामने नहीं आया। यही अंतर है। इसको बोलते ही आपका माइंड पर्टिकुलर एक जगह पे चला जाएगा। बोलो समझ में आया क्या? ठीक है, इसके बाद बात करते हैं गर्ल। गर्ल आप लोगों का कॉमन noun है, लेकिन गर्ल का नाम दे दिया दीपिका, तो दीपिका देते ही आप लोगों को वो इमेज दीपिका का फेस सामने आ गया। विलेज की बात करें, विलेज आप लोगों का जो है वो जैसे मान लीजिए मैंने कहा जयपुर, आ, कोई भी गांव है, जैसे मान लीजिए आपने कहा रिंगस, तो ये रिंगस कोई गांव का नाम हो गया, तो पर्टिकुलर माइंड आपका रिंगस पे चला गया। लेकिन इसी जगह मैंने कहा गंगा, जयपुर या गंगापुर या जैसे गंगानगर, ये आपका माइंड पर्टिकुलर एक जगह पे चला गया। इसको बोला आपने कि विलेज, सिटी, पिन। पिन कोई भी हो सकती है, ट्रेन का नाम दे दो जैसे द मरुधर एक्सप्रेस। अब ये आप लोग देख लीजिएगा, थोड़ा सा गौर करना, मरुधर एक्सप्रेस, ये प्रॉपर noun के पहले आर्टिकल दा लग जाता है। जब ट्रेन का नाम वगैरह होता है तब हम लोग आर्टिकल में भी पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल आपको और बता दिया, ठीक है ना। आगे देखो द मरुधर एक्सप्रेस। इसी तरीके से एक है आपका, जैसे मान लीजिए आपने कहा कि पिन, ट्रेन, आगे देखो कैट और डॉग। इन डॉग में भी कोई मान लीजिए टाइगर, टॉमी, कोई ना कोई नाम दे दिया आपने, प्रॉपर noun बन गया। बोलो, दिखने में कोई दिक्कत है आप लोगों को? ये सब चीजें समझ में आ गई। अब चलते हैं आगे। आगे की बात करूं अगर मैं आपसे तो कलेक्टिव noun. कलेक्टिव noun का मतलब होता है समूहवाचक संज्ञा। समूहवाचक संज्ञा, इसकी अगर बात करें समूहवाचक संज्ञा, क्या बोलेंगे इनको? समूहवाचक संज्ञा। इसमें थोड़ा सा ग्रुप बड़ा हो जाता है। चलिए बात करते हैं समूहवाचक संज्ञा की। समूह में जैसे आपने लिखा सबसे पहले व्यक्तियों का समूह, जैसे आपने लिखा फैमिली, फिर आप लिख रहे हो टीम, फिर लिख रहे हो आप ज्यूरी, फिर लिख रहे हो आप कमिटी, फिर आप लिख रहे हो मॉब, क्राउड। क्राउड मेरे पास में मंदिर है भाई जो उठापटक चलती रहती है कभी-कभी यहाँ पे, ठीक है ना। Family, team, crowd, mob, gang, army, ये सारे के सारे noun हैं। हालांकि आप लोगों को बहुत ज्यादा डिस्टर्बेंस नहीं होता होगा, लेकिन फिर भी क्योंकि मैं खुद इतना डिस्टर्बेंस पैदा कर लेता हूं ताकि आप लोगों के पास में डिस्टर्बेंस नहीं पहुंचे और मेरी आवाज ही आप लोगों के पास पहुंचे, लेकिन फिर भी देख लीजिएगा, थोड़ी बहुत आए तो मैनेज कर जाना। Family, team, jury, committee, mob, crowd, gang, army, ये सारे के सारे व्यक्तियों के लिए आने वाले समूहवाचक शब्द हैं। क्योंकि जब आप कॉमन noun की, देखो इधर एक खास बात बोल रहा हूं मैं, आप लोगों को कभी अगर डेफिनेशन में देखने को मिल जाए तो कोई खास बात नहीं, इनके बारे में परिभाषाएं भी लिखाऊंगा, चिंता मत करो कि कॉमन noun पे अगर आर्टिकल दा लग जाए, कॉमन noun जैसे मान लीजिए प्रॉपर noun पे आर्टिकल दा लग जाए तो ये कॉमन noun बन जाता है। ऐसी कुछ डेफिनेशन भी आप लोगों को लिखवाता चलूंगा साथ में, क्योंकि ये किसी भी टॉपिक के एंड पे ले जा करके थियरी वाले पार्ट को स्पेशली हम लोग फोकस करेंगे। मेरी बात समझ में आई क्या, क्या बोला मैंने? पहले बेसिक क्लियर कर लो, जैसे ही बेसिक क्लियर होती है उसके बाद किसी भी टॉपिक की थियरी लिखेंगे तो मैं वापस रिकॉल कराऊंगा कि देखो बेटा, अगर किसी प्रॉपर noun पे आर्टिकल दा लग जाए तो वो कॉमन noun बन जाता है। जैसे आई लिव इन जयपुर, ये तो आपका प्रॉपर noun है जयपुर, ठीक है। लेकिन इसी जगह मैंने आर्टिकल दा लगा करके लिखा कि पेरिस इज को, Jaipur is called the Paris of India, तो पेरिस के पहले आर्टिकल दा लगा है, अब ये कॉमन noun हो गया। Shakespeare is called the Kalidas of Rajasthan या कालिदास ऑफ इंडिया, तो आर्टिकल दा लगा दिया कालिदास के पहले, तो ये आपका क्या, कौन सा noun बन गया, ये आपका कॉमन noun बन गया। इस तरीके की चीजों को, Jhalawar is called the Nagpur of Rajasthan, तो आर्टिकल दा लग गया, इसलिए ये प्रॉपर noun होते हुए भी आर्टिकल दा लगा करके क्या बन गया, कॉमन noun. इस तरीके की डेफिनेशन भी आप लोगों को देखनी पड़ेगी जो मैं आप लोगों को लिखवाऊंगा, लेकिन टॉपिक के एंड में। घबराएं नहीं, शांति से बैठे रहें, टेंशन नहीं लें, बहुत सारी चीजें आप लोगों को करवाई जाएंगी। बात हो रही है मटीरियल noun की, कलेक्टिव noun के बाद मटीरियल noun, पदार्थवाचक संज्ञा। पदार्थ होते हैं बेटा तीन तरह के पदार्थ है आपके, सो अच्छा यहाँ पे तो अभी तो बात इसी की चल रही थी, आर्मी, ये तो लोगों का समूह हुआ, गाँव के समूह होते हैं, इनको कुछ नहीं कहते भाई। ये चीज देख लीजिएगा, थोड़ी सी मैंने क्रॉस बनाई है ये, क्योंकि दो गांवों को मिला के क्या कहें, चार गांवों को मिला के क्या कहें, तो कलेक्टिव noun जो है जगह का नहीं बनता, इस वजह से घबराने की कोई बात नहीं है। जो बुकलेट आप लोगों को एम्बिशन की, मतलब इस साल जो मैंने भेजी थी आप लोगों को याद हो तो सेकंड ग्रेड की जो बुकलेट आप लोगों के पास में अवेलेबल रही, उसमें लिटरेचर और ऐड कर देंगे और वो सब आप लोगों को इस एप्लीकेशन पे मिल जाएगा। लेकिन वो लिटरेचर वाला जो पोर्शन रहा है ना आप लोगों का, लिटरेचर क्या सॉरी Grammar वाला पोर्शन, उसमें देखना noun के अंदर इस टाइप के क्वेश्चंस डाले गए हैं कि कॉमन noun, noun के बारे में कौन सी बात सही है कौन सी सही नहीं है, ये सब चीजों पे बात की गई है। समझ में आई बात आपको? तो ये हो गया आपका family, team, jury, committee, mob, crowd, gang, army, ये सारे के सारे noun हो गए। इसके अलावा अगर और बात करें तो कुछ और भी noun देखे जा सकते हैं। जैसे मैं आपसे बात करूं कि ये तो हो गया आपका लोगों, व्यक्तियों का समूह, अच्छा स्थानों के समूह कुछ होते नहीं है, वस्तुओं के समूह हो सकते हैं। जैसे आपने कहा B O U Q U E T, bouquet, bouquet के साथ में हो गया है आपका जैसे बंच, ठीक है ना, बुके हो गया है, बंच हो गया है। एनिमल्स के भी समूह हो सकते हैं, हर्ड, हर्ड मतलब हो गया जानवरों का झुंड, जैसे इसको बोलते हैं हर्ड। बिल्कुल रुपेंद्र, एक परसेंट भी चिंता करने की जरूरत नहीं इस चीज के लिए। मैं आप लोगों को अश्योर करता हूं कि अंग्रेजी में आप लोगों से बढ़िया दावे के साथ बात कर रहा हूं मैं। राजस्थान में जो बच्चे पढ़ेंगे, अरे ये तो मेरा खुद का प्लेटफॉर्म है, यहाँ मेरे को क्लास की लिमिट थोड़ी है, यहाँ तो लिमिटलेस है काम, यहाँ पे अनलिमिटेड होगा सब कुछ। और दूसरी बात ये, ये तब की बातें हो रही है जब आप लोगों के पास में फ्री टाइम है। तो मैं आपको बता दूं, फ्री टाइम में पहला बैच निकला है नीलम, आपकी क्लास का आपको याद होगा। वो बच्चे आज तक कहते हैं कि हमें जितना पढ़ाया उतना किसी को नहीं पढ़ाया, क्योंकि जब सिलेबस का दबाव नहीं हो कि सिलेबस कंप्लीट नहीं करना है तो फिर मजे से पढ़ाओ, बच्चे सीखते बहुत कुछ हैं, ध्यान रखना इस बात को, ठीक है ना। तो इसलिए कहा कि family, team, jury, committee, bunch, bunch होता है फूलों का, इनका गुलदस्ता जो होता है, जैसे मान लीजिए उसको कहेंगे बुके, ये हो गया गुलदस्ता जिसको बोलते हैं। Wreath, W R E A T H, wreath यानी क्या हो गया, पुष्प चक्र, रीद यानी क्या हो गया, पुष्प चक्र। ये सब चीजें हैं जो आप लोगों को इसमें देखनी है। मटीरियल noun यानी पदार्थवाचक संज्ञा। पदार्थ होते हैं तीन तरह के, सॉलिड, लिक्विड, गैस। सॉलिड में आ गया आपका गोल्ड। कितने तरह के पदार्थ होते हैं भाई? तीन तरह के। कौन कौन से? एक है आपका सॉलिड, सॉलिड में तो हो गया जैसे गोल्ड, आयरन। फिर इसके बाद दूसरा है लिक्विड, लिक्विड में आए आपका जैसे वाटर हो गया, और एक हो गया आपका ऑयल, ये लिक्विड हो गया। और गैस की अगर बात करूं तो गैस में आपके जैसे मान लीजिए आपने लिखा ऑक्सीजन, या फिर CO2 carbon dioxide etcetera, ठीक है ना, ये। और इसके बाद में बात करते हैं नेक्स्ट एब्स्ट्रैक्ट noun, पदार्थवाचक संज्ञा, पदार्थ सॉरी भाववाचक संज्ञा। ये याद रखना, इन चारों को तो हम लोग मटीरियल noun के श्रेणी में गिनते हैं, और ये एब्स्ट्रैक्ट noun जो है वो ऐसा है जो आप लोगों को दिखेगा नहीं, ये सिर्फ आपको फील होगा। कैसे फील होगा वो जानो। जैसे आपने कहा फ्रीडम, आपने कहा फ्रीडम, क्या कहा? फ्रीडम कहा। ये ऐसा noun होगा जो आपको सिर्फ आजादी, ये कैसी होती है आपको सिर्फ महसूस करके पता चलेगा। किसी को आजादी कहाँ फील होती है, किसी को कहाँ फील होती है। इसी तरीके से slavery, S L A V E R Y, slavery यानी हो गया गुलामी। ये कैसे फील होगा नोबडी नोज, ये सिर्फ अपनी अपनी महसूस होती है। किसी को घर में रह करके गुलामी, बंधन, ये वो दुनिया भर की चीजें हैं। तो ये सब भाववाचक संज्ञाएं हैं। बोलो आप लोगों को common noun, proper noun, collective noun, material noun के बारे में समझ में आया क्या? यहां तक की बातें क्लियर हुई हो तो हम लोग इनको आगे बताएं कि कॉमन noun क्या, प्रॉपर noun क्या, मटीरियल noun क्या, इन सब के बारे में बात करूं मैं आप लोगों से। आप लोगों को मैंने समझाया कि कॉमन noun एक ऐसा शब्द होता है जिसको सुन करके हमारे दिमाग में जो इमेज क्रिएट होती है वो बिल्कुल कॉमन होती है, कोई दिक्कत नहीं है। कॉमन noun के बारे में आप लोगों को किसी से कोई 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 शिकायत हो तो बताइए कि कॉमन noun किसको कहेंगे। आप लोगों को समझ में तो आराम से आ ही गया होगा कि कॉमन noun किसको कहा जाता है। क्लियर है? हाँ जी, लव, फ्रीडम, स्लेवरी बिल्कुल सही है, लव भी लिख सकते हो इसमें। अब आप जचे जो लिखते जाओ, जो आप लोगों के विचार हैं। लव से मतलब हो गया जैसे आपने लव है, फ्रीडम है, स्लेवरी है, ब्यूटी है, इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंस है, आजादी, सारी बातें इसमें आप लोग गिन सकते हो। यहां तक का क्लियर हुआ तो हम लोग बात करें कि हम लोग इन noun को देखो इधर, common noun, proper noun, collective noun, material noun, abstract noun. यहां से प्रश्न ये बनते हैं कि आप पहचान के बताइए कि ये कौन सा noun है। ठीक है, अब सुनो मेरी बात, आपको छोटी छोटी बातें गौर करनी पड़ेंगी। इस कॉमन noun से ही कॉमन noun को नाम दे दो तो क्या बन जाता है? प्रॉपर noun बन जाता है। क्या कहा मैंने कि कॉमन noun को कोई नाम दे दो तो क्या बन जाता है? प्रॉपर noun बन जाता है। बन, बना कि नहीं? ये कॉमन noun था, इस कॉमन noun को आपने कोई नाम दे दिया, कौन सा बन गया? प्रॉपर noun बन गया। इस प्रॉपर noun के बाद में तीसरा है कलेक्टिव noun. कॉमन noun का group, a group of common noun is called collective noun. Proper noun is the name of any proper person, place, thing और एनिमल। किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान का प्रॉपर नाम जो होता है वो कहलाएगा प्रॉपर noun. और इसके बाद material noun. Material noun is the noun that is used for solid, liquid और गैस। सॉलिड, लिक्विड, गैस जो होते हैं उनके लिए आप लोग जिस noun का यूज करते हैं वो क्या कहलाता है आपका? मटीरियल noun कहलाता है। और एब्स्ट्रैक्ट noun वो होगा जो noun आप लोगों को फ्रीडम, स्लेवरी, सर्फडम आदि के लिए यूज किया जाता है। तो यहाँ तक की बातें आप लोगों को समझ में आ गई होगी। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट बात करने के लिए। देखो इधर noun जो है जेंडर की अगर बात करें, noun के जेंडर बनते हैं। मैस्कुलिन होता है एक, तो एक फेमिनिन होता है, फेमिनिन होता है, तीसरा होता है न्यूटर, तीसरा होता है कॉमन, और चौथा होता है न्यूटर। ये noun के जेंडर होते हैं। मैस्कुलिन यानी हो गया पुल्लिंग, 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 पुल्लिंग। यह है स्त्रीलिंग, यह है उभयलिंग, और ये नपुंसक noun जो भी है, ठीक है। तो देखो इधर मैस्कुलिन का मतलब हो गया जो पुरुष के लिए काम में आने वाले, जैसे आपने कहा डॉग, यहाँ हो जाएगा बिच, यहाँ पे हो जाएगा मैन, यहाँ पे हो जाएगा वुमन, ठीक है। लेकिन कॉमन क्या होता है, जैसे teacher, boy, sorry teacher, boy यहाँ पे लिखा मैंने, यहाँ पे गर्ल लिखोगे आप, ठीक है ना। यहाँ पे आपका टीचर है तो यहाँ पे स्टूडेंट है, लॉयर है, वकील। इसी तरीके से आपका जैसे मान लीजिए मैंने कहा डॉक्टर, ये वो noun हो गए बेटा जो कॉमन noun होते हैं। इनका पुरुष भी हो सकता है ये और महिला भी हो सकती है। यहाँ पे प्रश्न बनता है, इनसे तो नहीं बनेगा लेकिन इनसे प्रश्न बनेगा। सिंगर है, अब मून को क्या कहूं बताओ, मैं आपसे प्रश्न पूछ रहा हूं, मून को क्या कहेंगे, मेल या फीमेल? मून को क्या कहेंगे जल्दी बताओ। मैस्कुलिन में यूज करें मून को या फेमिनिन में? नेचर को किसमें यूज करें? जैसे आप लोग देखोगे तो मून आपका इसमें दिखेगा, नेचर आपका इसी में दिखेगा, मून आपका इसमें है, नेचर आपका इसमें है। हाँ, पुलिस कॉमन noun है, इसमें आएगा।
ठीक है ना, पुलिस आपका कॉमन noun में आएगा, इसी तरीके से कॉमन जेंडर में आएगा। न्यूटर की बात करें तो जैसे आपने कोई भी ऐसा शब्द कहा वॉच, कार, बाइक, स्कूटर, ये ठीक है ना, यस, नेचर, मून, ये सन जो है मैं वो फिर मेल में आएगा, सन आ गया है वो मेल में आएगा। तो आपका चंदा मामा अंग्रेजों की मामी है, याद रहे, फेमिनिन। तो आप देख लीजिएगा, ये आप लोगों के जेंडर से रिलेटेड क्वेश्चन थे। बेटा जब दो कॉमन, अगर आपको मान लीजिए कॉमन noun हो, और आपको परीक्षाओं के हिसाब से बात बता रहा हूं कि जैसे a teacher should perform his her duty sincerely, ये प्रश्न बना, a teacher should perform her duty sincerely, तो ये दोनों ही सही है, याद रहे, हिज भी और हर भी, ठीक है ना, हिज भी सही है और हर भी सही है। ट्रेडिशनल जो इंग्लिश होती थी उसके अंदर क्या कहा मैंने, हाँ शॉपकीपर सही है। ट्रेडिशनल जो अंग्रेजी होती थी, पुराने जो लोग लिखा करते थे अंग्रेजी, उस पर गौर करो, वो जो थे ना, दोनों में डाउट हो तो मेल को सही मानते थे फीमेल की जगह, लेकिन मॉडर्न इंग्लिश में हिज हर दोनों ही सही है। परीक्षाओं में भी विवाद नहीं होता है कि टीचर के लिए हर लिख दूं, लिख सकते हो। आजकल तो ज़्यादातर टीचर के लिए हर ही लिखा जाता है, क्योंकि रह गई टीचर महिलाएं और कौन बचा है, पुरुष बच्चे कहाँ हैं, ठीक है ना। दूसरा है, जैसे मान लीजिए मैंने कहा कि the lawyer, the lawyer is talking to, his भी सही है और हर भी सही है, क्लाइंट। तो वकील जो है अपने क्लाइंट से बात कर रही है, तो यहाँ पे हिज भी सही है और हर भी सही है, दोनों सही है। जब आपके पास में डाउट की स्थिति हो तो आप मेल और फीमेल में से कोई भी यूज करो, दोनों सही है। बोलो यहाँ तक की बात समझ में आई क्या कि noun का जेंडर किस तरीके से यूज आता है, noun का जेंडर क्या काम करता है, यहाँ तक की बात समझ में आ गई, क्लियर है। अब आगे देखते हैं इससे, ठीक है, हम लोग बात करेंगे कि ये क्या काम आते हैं। सुनो इधर, noun जो है two kinds. Noun दो प्रकार के होते हैं। पहला कहलाता है काउंटेबल, काउंटेबल noun, दूसरा कहलाता है uncountable. Second is uncountable. Countable, the noun which can be, which can be formed into plural, way noun जो प्लूरल बनते हैं, और the nouns, the nouns which can't be formed into plural, जिनको प्लूरल नहीं बनाया जा सकता। काउंटेबल होते हैं जिनको प्लूरल बनाया जा सकता है, अनकाउंटेबल जिन्हें प्लूरल नहीं बनाया जा सकता। तो आप लोग वो लाइन तो नहीं लिखने वाले ना कि काउंटेबल मतलब वो noun जिनको गिना जा सकता है, ये वाली बात तो नहीं बोलोगे ना? हाँ जी, सोनम, सरिता, भारती, नीलम, पूजा, रूपेंद्र, जितने भी लोग देख रहे हैं सबसे पूछ रहा हूँ कि ये तो नहीं बोलोगे ना कि noun वो जिसको गिना जा सकता है। गिनने मिनने के कोई सिस्टम नहीं है यहाँ पे। हम लोग कहेंगे कि वो noun जिनको प्लूरल बनाया जा सकता है, वो noun जिनको प्लूरल नहीं बनाया जा सकता। ये बात है एक पॉइंट जो आप लोगों को इसमें जानना था। दूसरा ये noun जिनके पहले या which can be preceded by, जिनके पहले A N one two three E T C, E T C को लिखा जा सकता है। noun जिनके पहले A N one two three etcetera को लिखा जा सकता है। ए एन नहीं बोलते सर हम तो ऐसा, अब बिल्कुल नहीं बोलना चाहिए क्योंकि बोलोगे अब नहीं बोलते सर पहले बोलते थे, बिल्कुल ये बात है। चलिए तो, तो noun जिनके पहले A N one two three etcetera शब्दों का प्रयोग किया जा सके, A N one two three etcetera को लिखा जा सकता है, ये क्या कहलाएँगे? काउंटेबल कहलाएँगे। जैसे मान लीजिए मैंने कहा दूसरा जिनके पहले which can't be preceded by, जिनके पहले A N one two three E T C शब्द प्रयुक्त नहीं होते, प्रयुक्त नहीं होते, जिनके पहले A N one two three जैसे शब्दों का प्रयोग नहीं होता, ये कहलाते हैं आप लोगों के, जिनके पहले A N one two three आदि जैसे शब्दों का प्रयोग नहीं होता। जैसे मान लीजिए मैंने कहा this is a good news, अब न्यूज अनकाउंटेबल है इसलिए ए का प्रयोग नहीं हो सकता। I have an urgent work, इसलिए आप वर्क अनकाउंटेबल है इसलिए एन का प्रयोग नहीं कर सकते। She is, she gave me a paper, paper के पहले ए का प्रयोग नहीं हो सकता क्योंकि पेपर अनकाउंटेबल noun है। तो ये कहना चाह रहा हूं कि कुछ noun अनकाउंटेबल होते हैं और इन अनकाउंटेबल noun के पहले A N one two three जैसे संख्यावाची शब्दों का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं होता है। बोलो समझ में आया क्या? कल संडे रहेगा, कल ऑफ रहेगी आपकी क्लास, पहले ही बता देता हूँ। अगर रहेगी तो कुछ यूट्यूब पे रात को रहे तो बात अलग है, बाकी यहाँ पर आप लोगों का ऑफ रहेगा, ठीक है ना। तो संडे को आप रेस्ट करो थोड़े दिन, अपने आप ले लूंगा मैं नंबर पे आप लोगों को, चिंता ही मत करो, जितना जब लेना होगा, ठीक है ना। तो ये है आपका कि this is good news, I have an urgent work. इस संडे के बाद आगे मंडे से आप लोगों को हो सकता है कि डबल करके खींच ले, कैसे तैसे भी करके, पर बैलेंस्ड रखेंगे क्लास को, ज़्यादा आगे पीछे नहीं होगा। This is a good news, I have an urgent work, she gave me. अब आप इन अनकाउंटेबल noun के पहले संख्यावाची शब्द नहीं लगा सकते। देखो सुनो क्या कहा मैंने, सुनना भाई, बिगिनर हो जो जरूर सुनना। अनकाउंटेबल नाउन्स के पहले, अनकाउंटेबल नाउन्स के पहले संख्यावाची शब्द नहीं आता, फिर भी कोई शब्द लगाना पड़े तो अ पीस ऑफ, दो हो तो two pieces of, many pieces of, a kind of, many kinds of, a bit of, gain, gain यानी होता है मिट्टी का ढेला वगैरह, अ गेन ऑफ, या फिर ए टाइप ऑफ, ऐसे शब्द लगा सकते हैं आप लोग। क्या लगा सकते हैं? A piece of, pieces of, type of, types of, kind of, kinds of. अगर आप लोग इस हिसाब से देखें तो इसको आपको सुधार करके लिखने का दूसरा तरीका यह था कि this is a kind of good news या गुड काइंड ऑफ न्यूज, ठीक, a good kind of news. I have an urgent work, I have a piece of urgent work या urgent piece of work, I have a piece of urgent work, या फिर she gave me a paper, तो आप लोग लिखेंगे she gave me a type of a kind, नहीं तो फिर अ शीट ऑफ पेपर। गलत कुछ नहीं है, लेकिन सबसे अच्छा यहाँ से अर्थ आएगा अ शीट ऑफ पेपर से। बोलो समझ में आई क्या? A piece of, pieces of, type of, types of, kind of, kinds of, ऐसे शब्दों का प्रयोग करके हम लोग इनको लिखते हैं। तो अनकाउंटेबल noun के पहले किसी भी प्रकार के संख्यावाची शब्द का प्रयोग नहीं होता, और प्रयोग करना पड़े तो हम लोग piece of, pieces of, type of, types of, kind of, kinds of जैसे शब्दों का प्रयोग करके लिखते हैं। बोलो समझ में आया क्या? अनकाउंटेबल noun के पहले कोई संख्यावाची शब्द नहीं आता। अच्छी चीजें हैं, गौर करना, आप लोगों को देखोगे तो अच्छा लगेगा, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं कि ये चीजें सच में अच्छी आप लोगों के लिए रहेंगी, बिल्कुल परेशान होने वाली कोई बात नहीं है। आप लोग देख लीजिएगा इस चीज़ को लेकर के मैं आपको अश्योरेंस दिलाता हूँ कि ये सच में अच्छी चीज़ होने वाली है, आपको फ़ायदा देगी। समझ में आ नहीं आए मुझसे पूछ सकते हो, समझ में आ जाए कोई दिक्कत ही नहीं है। बोलो समझ में आया? A gain of, a kind of, a type of आदि शब्दों का प्रयोग कर सकते हो। अनकाउंटेबल noun के पहले कोई संख्यावाची शब्द नहीं आता, आए तो ठीक है। जैसे मान लीजिए आप कहोगे सर कौन-कौन से शब्दों का इस ग्रुप में मैं शामिल कर सकता हूं कि अनकाउंटेबल noun होते हैं जिनको आप लोग प्लूरल नहीं बना सकते। अगर आप ये चीज़ देखना चाहते हैं कि कुछ noun जो है वो अनकाउंटेबल होते हैं और इनके पहले हम लोग सब शब्दों का प्रयोग नहीं कर सकते, तो देखो इधर बहुत सारे शब्द लिखूंगा, ध्यान रखना। कुछ नाउन्स जो अनकाउंटेबल होते हैं, जानकारी होना चाहिए ये सारी बातों की, होते हैं जिनके पहले, जिनके साथ एस या ईएस यूज नहीं होता, ना ही इनके पहले कोई संख्यावाची शब्द का प्रयोग होता है। भाई इनके पहले कोई संख्यावाची शब्द का प्रयोग भी, कुछ noun जो अनकाउंटेबल होते हैं जिनके साथ एस या ईएस यूज नहीं होता, ना ही इनके पहले कोई संख्यावाची शब्द का प्रयोग होता है। जैसे आपने कहा advice, information, furniture, jewellery, scenery, machinery, poetry, furniture, advice, information, jewellery, scenery, machinery, poetry, furniture, luggage, baggage, advice, information, jewellery, scenery, machinery, poetry, furniture, luggage, baggage, dust, drainage, heritage, electricity, E L E C T, electricity, music, weather, wine, advice, information, jewellery, scenery, ठीक है ना, business, bread, technology, stationery, business, bread, Technology, business bread, technology, wine, soap, ये सारे के सारे शब्द कौन कौन से बोले? एडवाइस हो गया, इंफॉर्मेशन हो गया, ज्वेलरी हो गया, सीनरी हो गया, मशीनरी हो गया। इसके अलावा और लिखा हुआ है एविडेंस, पेन, ठीक है, इनकी और अल-, अलग क्लब बनाएंगे, कोई बात नहीं। आप देखो फिलहाल इन शब्दों को, इनमें से किसी की हिंदी नहीं आए तो मुझे कहो। एविडेंस, अरे भाई मैं क्या कह रहा हूँ, भारती, पूजा, नीलम, सरिता, भूपेंद्र सिंह, जितने भी लोग देखते हैं सब कमेंट भी क्या करो, क्योंकि लोग ज़्यादा देखते हैं, कमेंट्स कम करते हैं। कुछ लोग तो सिर्फ और सिर्फ तमाशा देख करके चले जाते हैं। उन लोगों को भी कहूँगा कि सक्रिय रूप से भाग लें, बताएं कहाँ पे आप चल रहे हैं, आपको क्या दिक्कत आ रही है, एप्लीकेशन में सब कुछ आपके हिसाब का तो नहीं है तो भी मुझे बता सकते हैं, क्योंकि आपका टॉपिक कंप्लीट होते ही आपका टेस्ट हो जाया करेगा हर टॉपिक का। ये बात और साथ में याद रहे आप लोगों को, बाकी लोगों से तो अलग करना है मुझे, और बाकी लोगों से अलग तभी कर पाऊंगा जब आप लोगों के साथ मेरे प्रयास अच्छे रहेंगे। मेरी कोशिश बस एक है कि आप लोग एट, जैसे मान लीजिए आप लोग अगर अस्सी सौ बच्चे सेकंड ग्रेड के देखते हैं तो सौ लोगों को जोड़ सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। बस ये चेन सिस्टम बना रहना चाहिए लोगों के पास में, आप लोगों को एक पॉजिटिव मैसेज लोगों के पास जाते रहना चाहिए। सोनम झाला मैम, झालावाड़ से कोई बच्चा नहीं आया फिलहाल जो नया और ऐड हो, ऐसा मत कर देना सर मेरा तो कोई जानकारी नहीं है। सबके सब जानकार होते हैं, कहीं ना कहीं कोई ना कोई हो सकता है। ठीक है, बिल्कुल। पायल से फर्स्ट क्लास है बट अच्छा समझ आ रहा है। बिल्कुल पायल, यहाँ से जीरो लेवल से स्टार्ट किया था हम लोगों ने, पीछे की क्लासेस को जरूर देख लीजिएगा। हाँ चल रहा है बिल्कुल, ठीक है ना। तो advice, information, furniture, jewellery, scenery, machinery, poetry, furniture, luggage, आप लोगों की समस्याओं को आप मुझे बताओ यार। आप लोगों को पहले बता दूं कि ये ऑफलाइन क्लास की तरह ही ट्रीट किया जाना चाहिए कि आप लोगों को लगे कि यार हाँ मैंने पैसे दिए लेकिन उन पैसों का आउटपुट उससे कई गुना ज़्यादा मिला। मैं आपको बता दूं ऑफलाइन में भी ये फैसिलिटी नहीं दे पाऊंगा शायद मैं, जितना आप लोगों को दे रहा हूं कि आप लोगों को लगना चाहिए कि मैं hemant sharma के पास पढ़ा तो hemant sharma ने कभी मुझे let down नहीं होने दिया, एग्जाम में भी और एग्जाम से पहले भी, आर से लेके पार तक। आप लोगों को सर मैं तो इतनी पुरानी स्टूडेंट हूँ कि कोई साथ वाला नहीं है, ये तो बात सही है सोनम मैम। तो आपको बता दूं कि सोनम मैम जो है एग्जाम से ज़्यादा बस अंग्रेजी को लेकर के इनका इंटरेस्ट है, इस वजह से ये क्लास अटेंड कर रही है। इनको मैंने बहुत पहले पढ़ाया था, लेकिन इनको जैसे पता चला है कि भाई मैं अंग्रेजी कंटिन्यू अब ऑनलाइन भी पढ़ा सकता हूँ। 2013 में इन्होंने कोटा में पढ़ाई करी है मेरे पास में, और इनको उस ज़माने में पढ़ाया हुआ इतना अच्छा लगा कि तब इसके बाद में ये एफबी के थ्रू कांटेक्ट में थे और इन्होंने दोबारा देख करके अब जो है पिछले साल भी मेरे साथ में जुड़े रहे और इस बार जो है इन्होंने इतना अच्छा मतलब फिर भी साथ में जुड़े रहे हैं। और अभी का आप देखो कि अभी भी ये मतलब अंग्रेजी सीखने का एक कहते हैं ना कि सीखने के लिए ना तो कोई उम्र है ना कोई टाइम है, आप लोग जब चाहें तब तैयार हो सकते हैं। मेरे प्रति जो इनका समर्पण है उसको लेकर के तो मैं आप लोगों को यही कहूँगा कि भाई बहुत बहुत धन्यवाद। इतना ज़बरदस्त ट्रस्ट की कोई दूसरा टीचर आप लोगों को पसंद ही नहीं आता है, तो इससे ज़्यादा सुख मतलब मेरे लिए कोई खुशी की बात नहीं हो सकती। रिजल्ट्स बहुत अच्छे आते रहे हैं, आज भी एसएससी के रिजल्ट आए हैं बहुत अच्छे वाले, आप लोगों को बता दूं, आज भी बच्चों ने बताया मेरे को। बिल्कुल रूपेंद्र, और भी जोड़ो लेकिन लोगों को बताते रहा करो। कुछ नाउन्स को काउंटेबल, कुछ noun जो काउंटेबल होते हैं जिनके साथ एस ई I S का प्रयोग हम लोग जैसे करते हैं, ठीक है ना। ये शब्द और भी हैं जिसको मैं इक्विपमेंट है, ट्रैफिक है, या फिर आप लोगों को बता दूं कि एक्सपीरियंस है, गार्बेज है, इक्विपमेंट, इक्विपमेंट, गार्बेज। इक्विपमेंट यानी होते हैं जैसे उपकरण जिसको आप लोग कहते हैं, ठीक है। गार्बेज का मतलब होता है कचरा वगैरह जो होता है, कचरा, चारा जिसको बोलते हैं ना एक तरीके से, वो इस टाइप का गार्बेज हो गया, गार्बेज। फिर गार्बेज के अलावा हेरिटेज मैंने लिखी दिया, ड्रेनेज लिख दिया, अकोमोडेशन और परमिशन। अकोमोडेशन, अकोमोडेशन, अकोमोडेशन यानी क्या होता है बेटा? आवास होता है। अकोमोडेशन यानी क्या होता है भाई? आवास होता है। और अकोमोडेशन के अलावा म्यूजिक, वेदर, वाइन, ये तो मैंने लिख ही दिए। वुड है, वुड यानी होता है लकड़ी, म्यूजिक है, वेदर है, ईटीसी, ये सारे के सारे जो है अनकाउंटेबल noun हैं। और इन अनकाउंटेबल noun के साथ में आप लोग किसी भी प्रकार के संख्यावाची शब्द का प्रयोग नहीं कर सकते। याद रहे, इसके साथ साथ एम्बिशन की बुकलेट को जरूर देखते रहना है आप लोगों को, वो भी इसमें अपलोड कर दूंगा। साथ में आप लोगों को पीडीएफ, ये तो मैं पीडीएफ अपलोड करूंगा, एप्लीकेशन में दो पीडीएफ अपलोड करने का ऑप्शन होता है। बिल्कुल, thank you Rupendra. तो ये जो चीज है उसको बने रहे आप लोगों के क्लास में। इक्विपमेंट है, गार्बेज है, एकोमोडेशन है, इन noun में से आप किसी भी noun को ले लो, इनके प्रश्नों को ले लो। देखो ये सेंटेंस है, बताइएगा कि क्वेश्चन में क्या गलत है। All the evidences were against him and he was sent to jail. इसमें कहीं गलती हो तो मुझे बताइए इस क्वेश्चन में। All the evidence were against him, ठीक है, मिसचीफ है ना इसमें, मिसचीफ है नहीं होती शैतानी। आराम से देखिए इसको भी, अच्छा वर्ड है ये कहा मैंने, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं नीलम, अच्छी बात है बेटा। All the evidences were against him and he was sent to jail, या फिर सेंटेंस्ड टू जेल। अगर अच्छी अंग्रेजी लिखना चाहेंगे तो देखो इधर he was sentenced, S E N T E N C E D, sentenced to jail. कितना अच्छा सेंटेंस बन गया, देखो कितना स्टैंडर्ड सेंटेंस का बन गया है जब ये आप लोगों ने he was sentenced to jail, अंग्रेजी में कहा जाता है कि जेल भेज दिया तो सेंटेंस्ड टू जेल लिखा जाता है, तो इतना एक स्टैंडर्ड सेंटेंस बन गया ये कि all the evidences were against him. तो ऑल द एविडेंसेस की जगह क्या लिखना पड़ेगा, all the evidence, E V I D E N C, all the evidence were against him, ठीक है ना, all the evidence were against him and he was sentenced to jail. Clear है? हाँ देख लो इसमें और कोई ऐसा वर्ड नहीं रह जाए क्योंकि ठीक है ना, ऑल द एविडेंस, और वर वैसे ही गलत हो गया क्योंकि जब एविडेंसेस नहीं होगा तो फिर उसके हिसाब से वर्ब भी आपको सिंगुलर लगाने लगी। ऑल द एविडेंस वाज, ठीक है ना। The manager wanted to dispose of, wanted to dispose of, wanted to dispose of all the furnitures. थोड़ा सा अच्छी अंग्रेजी को भी सीखो क्योंकि और भी चीजें मैं गड़बड़ करता रहता हूँ। इतनी नहीं सिखाते हम लोग कि भाई फर्नीचर्स में से ऐसे हटा दो, वो तो सही बात है कि फर्नीचर्स में से हटा दो, ऐसे हटा दो, लेकिन ये भी थो-, थोड़ा सा ध्यान रखना बेटा, ये भी क्योंकि एक कॉमन इंडियन स्टूडेंट जो है गलती करता है कि आप लोगों का इसमें डिस्पोज के साथ ऑफ सिंगल आता है। याद रहे डिस्पोज ऑफ का मतलब होता है, ये ईडियम है एक, मैं अलग ही कलर से लिख रहा हूं, डिस्पोज ऑफ। डिस्पोज ऑफ का मतलब होता है to use and throw, डिस्पोज ऑफ का मतलब होता है टू यूज एंड थ्रो। और अब इन सब के लिए, दोनों के लिए ईडियम, ईडियम भी है, वेयर एंड टेयर। क्या ईडियम है? वेयर एंड टेयर का मतलब पहनो और फाड़ो, मतलब किसी चीज को यूज में लो और फेंक दो। एस नहीं आएगा भारती, बिल्कुल सही बात है। और यहाँ पर ये फर्नीचर में एस नहीं आएगा। और डिस्पोज ऑफ में गलती भारतीय बच्चा खूब करता है, इसलिए ये गलती बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। जैसे सेंटेंस है आपका, he gave me an advice, तो बस ये गलत है। या तो लिखिए a piece of advice, a piece of advice, या फिर ये, क्योंकि ए और एन का यूज आप लोग नहीं कर सकते। बोलो समझ में आया क्या? क्लियर है यहाँ पे? बिल्कुल यूज एंड थ्रो के लिए लिखा जाता है। जो पीछे की क्लासेस जिन बच्चों ने देखी है, नहीं देखी है तो उनको जरूर देखें, क्योंकि पीछे की क्लासेस से भी बहुत कुछ चीजें आप लोगों को मिल जाती है। यहाँ तक की बात है। सुनो मेरी बात, आप लोग घबराना कतई मत, बहुत प्रैक्टिस करवा दूँगा। टॉपिक के एंड में प्रैक्टिस शीट, एमसीक्यूज सब ऐड कर दूँगा। आप लोगों को एक बार थियरी पे थोड़ा सा आपको होल्ड बने, देन अपने आप आप लोगों को एमसीक्यूज के थ्रू इतनी करवा देंगे। हमारे पास क्वेश्चंस की कमी नहीं है, क्योंकि मैंने पढ़ाया एसएससी, वहाँ से खूब सारे क्वेश्चंस हम लोग एरर टाइप के क्वेश्चन भी हम लोग यहाँ पर करेंगे, ताकि आप लोगों को ये प्रॉब्लम नहीं रहे कि मुझे एरर की दिक्कत आती है। अरे आप आर से लेके पार खेलो यहाँ पे अंग्रेजी के साथ में, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं आने देंगे एक परसेंट भी, ठीक है ना। ये चीज है जो मैंने आप लोगों को कही। ये डिस्पोज ऑफ तो एसएससी में ही पूछा हुआ प्रश्न है जो मैंने यहाँ पे शेयर किया। कभी अगर आ गया ना आरपीएससी वालों के पास में, तो आरपीएससी के जब बाकी लोग तोते देख रहे होंगे ना छत पे बैठ करके कि यार क्या होगा इसमें ओ डबल एफ, क्योंकि दुनिया ये मानती है कि ओ डबल एफ करने से ऑफ मतलब होता है दूर, तो डिस्पोज ऑफ कर दो, इसका मतलब हो गया दूर करना किसी चीज को, मतलब फेंक देना। और डिस्पोज तो समझता ही है इंसान, तो डिस्पोज ऑफ में डबल एफ लगाएगा तो मारा जाएगा। ध्यान रखना, डिक्शनरी में इसमें सिंगल एफ से दिया हुआ है, वो तब समझ में आएगा या तो मैंने जिक्र किया या कभी ठोकर खाओगे। ठोकर खाने की तो नौबत बचेगी नहीं, क्योंकि मैंने बता दिया आपको ऑलरेडी। डिस्पोज ऑफ दिखेगा तो अपने आप ही समझ में आएगा, भैया ये सिंगल एफ के लिए पूछ रहा है कि डबल एफ के लिए पूछ रहा है, अपने आप समझ में आ जाएगा आपको। समझ में आई बात? तो ये कहा आप लोगों को कि किसी noun के अंदर एस या एस लगना है या नहीं लगना है, इसका मैटर आप लोगों को इस तरीके से क्लियर होगा। बोलो समझ में आई क्या बात? बोलो समझ में आई? ये चीज है डिस्पोज ऑफ के बारे में। अभी हम लोगों ने सिर्फ ये कहा है आज कि कुछ अनकाउंटेबल noun के पहले संख्यावाची शब्दों का प्रयोग नहीं करना, noun के जेंडर पहचानना, और noun को हम लोगों ने common noun, proper noun, collective noun और मटेरियल noun के रूप में रखा है। परिभाषाएँ भी लिखेंगे, लेकिन टॉपिक के एंड में। रीजन वो इसलिए क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको केवल जनरल Grammar पढ़ करके निकलनी है, थियरी वाले पार्ट पे क्वेश्चन नहीं करने, तो उसको ये चीज मिल जाएगी। लेकिन आप जो मेरे ग्रेड सेकंड वाले बच्चे हैं उनको सबको एक एक क्लास एडवांस्ड मिलेगी। वो एडवांस्ड इसलिए हो जाएगी क्योंकि आपको एक्स्ट्रा भी जानना हो अगर थियरी वाले पार्ट को तो जान पाओ। चलिए धन्यवाद आपका, जुड़े रहो क्लास के साथ में इसी तरीके से, ज्यादा भागा दौड़ी करो मत, कहीं नहीं जाना, आपको भी मेरे को भी। और जिस दिन लगेगा कि कोर्स पूरा करना है, एग्जाम की कोई हलचल भी होती है, तो सबसे पहले याद रखना कोर्स आपका होगा, क्योंकि ये मेरे हाथ में है और आपके हाथ में है। हम दौड़ेंगे नहीं, हम घंटे बढ़ाएँगे, लेकिन फिलहाल क्यों बर्डन नहीं हो, रेगुलरिटी बनी रहे, इस चीज के लिए आप लोग मेरे साथ जुड़े रहे। पॉजिटिव तो फील करते हो ना, कोई दिक्कत तो नहीं आती है आप लोगों को? मेरी बात सुनो, एक बात फिर कहता हूं, वो लोग जिन लोगों को एक्सपीरियंस होता है, वो एक सिलेक्शन वाला वो अनुभव है अपने पास में, जिससे आप लोगों के साथ में मैं पढ़ा पाऊंगा। चिंता ही मत करो। लोग सेकंड ग्रेड जिसके लिए परेशान होते हैं वो सेकंड ग्रेड अपनी स्किप की हुई है, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं अपने पास बेटर ऑप्शन है ही सही। चिंता मत करो, बेस्ट पढ़ेंगे और बस आपका काम रहना चाहिए लोगों तक पहुंचाओ। Thank you very much Sumitra, Pooja, Sarita, Sonam और रुपिंदर सिंह, और ये जो भी लोग भारती वगैरह जितने भी लोग देख रहे हैं बेटा, सभी को बता दूं कि आप लोग कल क्लास अपनी नहीं होगी, लेकिन परसों अपनी क्लास ऑन टाइम होगी 4 PM, ठीक है। Thank you, bye bye, take care.